Audio Jungle.
भाजपा प्रदेशाध्यक्ष subhash barala के रिश्ते में पोते के खिलाफ हाईकोर्ट में याचिका दायर करने वाली पीड़िता मीडिया के सामने आई है। उसका आरोप है कि आज से ठीक 3 महीने पहले विक्रम उर्फ विक्की बराला ने उसका अपहरण कर लिया। मामला बराला के अपने पैतृक गांव का है। इस मामले में ग्रामीणों ने नेशनल हाईवे भी जाम किया था। इसके बाद पुलिस ने दबाव में मामला दर्ज किया, लेकिन बाद में टोहाना पुलिस ने इस एफआईआर को रद्द कर दिया। अब हाईकोर्ट ने इस मामले में मंगलवार को ही पुलिस ने रद्द हुई एफआईआर पर स्टेटस रिपोर्ट मांग ली है।
3 महीने पहले की बात है, मैं मंदिर में गई थी शाम रात के टाइम पूजा करने के लिए। वहाँ से लोग मुझे लेके गए
अच्छा।
और गाड़ी में थे कुलदीप बराला, उसके बड़े भाई, उसके मौसा जी, उसकी मम्मी, उसकी बड़ी बहन और उसकी भाभी और एक वो खुद था।
अच्छा।
फिर उन्होंने मुझे रात रात पे अपने घर रखा। उसकी मम्मी ने मेरे साथ तो मारपीट की और फिर मेरे घर वालों को पता लगा कि मैं वहाँ हूँ, तो मेरे घर वालों ने कहा कि हमें लड़की दे दो, हम फैसला कर लेंगे वगैरह वगैरह। तो फिर उन्होंने मुझे नहीं लौटाया। फिर उन्होंने मुझे SHO Pradeep शोरण के पास भेज दिया, जो कि इस केस के इंचार्ज थे।
हम्म। हम्म।
बट फिर उन्होंने कुछ कार्रवाई नहीं की। फिर उन्होंने मुझे महिला लेडी पुलिस के पास भेजा, वो SHO Bimla. फिर उन्होंने भी मुझे कहा कि पॉलिटिकल इशू है, तू रहने दे, तुम्हारा कुछ नहीं होगा। वो भी मुझे उल्टा धमकी देने लगी कि अपने फैमिली के खिलाफ ही तुझे बोलना है, कि तुझे लड़की का नाम नहीं लेना, क्योंकि वो पॉलिटिकल में है, कुछ भी कर सकते हैं, पावर है उनके पास, क्योंकि उनकी सरकार है टाइम पे। तो फिर मैं डर गई थी। तो फिर मैंने अपने घर वालों के खिलाफ ही उल्टे बयान कर दिए कि हमारा ज़मीन का मामला था, तो मेरी प्रॉपर्टी मेरे ताऊ जी लेना चाहते थे।
अच्छा।
तो फिर उन्होंने मुझे आश्रम में भेज दिया, नारी निकेतन में।
हम्म।
वहाँ से मेरी फैमिली मुझे, मैंने इन सभी के नाम डाले जो जो मुझे लेके आए थे, और मैंने मांग की है कि जो मेरे साथ गलत हुआ है उसकी मुझे इंसाफ चाहिए।
इनके खिलाफ। हम्म।
यानी दबाव में बना के आपसे बयान पलटाए गए।
हाँ, पुलिस वालों ने पलटाए डरा धमका के।
कौन कौन था शामिल इसमें?
SHO Bimla और प्रदीप शरण,
तो ये कौन कौन शख्स है ये कुलदीप बराला, ये जो विक्रम बराला, कौन है ये?
subhash barala के पोते,
subhash barala कौन है ये?
MLA of Haryana.
Tohana से।
सरकार की कथनी करने में बहुत फर्क होता है। सरकार एक तरफ तो कहती है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और एक उन्हीं के बेटे किसी लड़की के साथ कुछ करते हैं कि हमारी तो पावर है, हम ऐसे करेंगे वैसे करेंगे।
हम्म।
तो इस पे मैं सरकार को कहना चाहूँगी कि जो लड़कियों के साथ गलत हो रहा है वो उनका इंसाफ दिलाने में उनकी मदद करे और subhash barala के खिलाफ भी कुछ करे कदम। मुझे varnika को देख के सपोर्ट मिला कि इस लड़की में भी इतनी हिम्मत है तो फिर मुझ में क्यों नहीं।
आप क्या मांग करते हैं सरकार से?
कि इंसाफ करे और न्याय दिलाए और जो दोषी है उनको सजा दे।
पीड़िता ने कहा कि वह subhash barala के डर से छिपकर रह रही थी, लेकिन अब वह varnika खुद के साथ हुई नाइंसाफी के बाद आगे आई है तो उसमें भी हौसला आया है। अब वह भी अपने हक के लिए लड़ना चाहती है। फतेहाबाद से साहिल रुखाया की रिपोर्ट।